दोस्तों बर्ड्स का जो loose motion होता है वो कभी-कभी बहुत खतरनाक स्टेज पे पहुंच सकता है और खासकर ये तब हो जाता है बहुत जल्दी जब ये सीजन चेंज का वक्त आ रहा है या फिर बारिश का सीजन जो अभी चल रहा है, लगातार कुछ दिनों से बारिश हो रही है, तो इस वक्त बहुत ज़्यादा खतरा रहता है बर्ड्स के loose motion का। और इस वक्त अगर उन्हें loose motion हुआ तो उन्हें रिकवर करना भी कभी-कभी मुश्किल हो जाता है। तो कैसे आप इनके loose motion को बिल्कुल अच्छी तरह से क्योर कर पाओगे और क्यों होते हैं loose motion, आप इनको कैसे प्रिवेंट कर पाओगे, उन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं नया कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। हम हमेशा हमारे बर्ड्स के हेल्थ को लेकर, उनके ट्रीटमेंट को लेकर और उनके रिलेटेड कई सारे मजेदार फैक्ट्स के साथ इस चैनल पर वीडियो बनाते हैं हर हफ्ते, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। दोस्तों मैं हूं तुहिन विश्वास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Happy Budgies. चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हमारे आज की वीडियो की मेन टॉपिक के बारे में। दोस्तों ये जो loose motion है, आप सबसे पहले समझोगे कैसे, जो नए ब्रीडर्स है उनके लिए मैं बता दूं। loose motion आप देखोगे कि आपके जो बर्ड्स है उनका जो पूप होता है वो बेसिकली सॉलिड होता है, लेकिन कभी कभी उनका पूप बिल्कुल लिक्विड की तरह हो जाता है, बहुत ज़्यादा कभी कभी ग्रीनिश ज़्यादा रहता है। तो ऐसा जब आपको देखने को मिले कि उनका पूप लूज हो रहा है, बहुत ही मतलब बहुत लिक्विड के जैसा हो रहा है, तो वो loose motion है। आप कभी कभी देख पाओगे कि उनका जो वेंट है जहाँ से पूप होता है वहाँ के फेदर्स गीला है, वहाँ के आसपास का फेदर गीला रहता है और पूप उस वेंट के ऊपर पूप अटका भी हुआ होता है। तो ये सब जब आप देखोगे तो आप समझ जाओगे कि आपके बर्ड्स को loose motion का समस्या है। तो इस वक्त आपको कुछ इलाज करना होगा। अब दोस्तों loose motion होता क्यों है, इसके कई कारण हो सकते हैं। पहला तो वेदर चेंज जब हो जाता है, जब ज़्यादा अचानक से ठंड पड़ जाती है तो उन्हें ठंड लग जाती है, सर्दी लग जाती है, तो उसके वजह से कभी कभी loose motion हो सकता है। जब ये जो अभी सीजन, जो अभी बारिश का सीजन चल रहा है, तो इस वक्त क्या होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में जो बैक्टीरिया होते हैं, वायरसेस होते हैं, वो बहुत ज़्यादा जल्दी पनपते हैं इस वक्त। तो इस वक्त इनका ये इस ये loose motion होना या फिर वायरल फीवर या बैक्टीरियल डिजीज होने का खतरा सबसे ज़्यादा हो जाता है इस वक्त। और ये खतरा और भी बढ़ जाता है जब आपका केज गंदा हो। ये जो बर्ड्स का केज है ये अगर गंदा रहे बहुत दिनों से तो ये इसका खतरा और भी बढ़ जाता है। अब मान लीजिए ये जो पानी का पॉट आप दे रहे हो, पानी पी रहे हैं जहाँ से या खाना खा रहे हैं जहाँ से, तो यहाँ पर कभी कभी ये पूप करते हैं, आप देखोगे उनके अंदर भी वो पूप हुआ होता है, तो वो गंदा पानी अगर कोई बर्ड पिएगा तो उसको ये खतरा हो सकता है loose motion होने का। तो आपको दिन में कम से कम दो बार तो पानी चेंज करना ही चाहिए और ध्यान रखना चाहिए कि आपका जो पानी का पॉट है या खाने का पॉट है ये गंदा है कि नहीं। गंदे पानी से ही सबसे ज़्यादा केसेस में बर्ड्स का loose motion का समस्या होता है। तो पानी को साफ रखना ज़रूरी होता है। आप चाहे तो हफ्ते में एक बार करके पूरा जो उनका खाने का पॉट या पानी का पॉट है, इनको अच्छी तरह से धोकर आपको धूप में सुखा दीजिए। इससे उनके अंदर जो सारे बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं वो मर जाते हैं। तो ऐसा आप हर हफ्ते कर सकते हैं। अब दोस्तों इसका इलाज आप कैसे करोगे? दोस्तों मैं ऐसा उपाय बताऊंगा, पहले दिन से आपको रिजल्ट देखना शुरू हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया कमाल का रिजल्ट आपको मिलेगा। सबसे पहले मैं दो मेडिसिन के बारे में बताता हूँ। पहला है ट्रोफ्लॉक्स ओजेड, ये जो मेडिसिन है आप ये भी ला सकते हो, या फिर नॉर्मेट्रोजिल। ये जो दोनों मेडिसिन है इनमें से आप कोई भी एक मेडिसिन लाओ, दोनों ही बढ़िया काम करते हैं। आप दोनों में से कोई भी एक मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हो। दोनों ही मेडिसिन आप कोई भी एक ले लीजिए, उनका दस ड्रॉप टेन ड्रॉप्स करके पचास एम एल पानी में आप दीजिए और सुबह सुबह करीब मान लीजिए सात या आठ बजे आपने ये पानी प्रोवाइड कर दिया। ये ऐसा आपको तीन या चार दिन करना है, ठीक है। तो आप कोई भी एक मेडिसिन लाए, ट्रोफ्लॉक्स ओजेड या फिर नॉर्मेट्रोजिल, दोनों में से कोई भी एक मेडिसिन उनको प्रोवाइड कर रहे हो सुबह सुबह। तो ये पानी आपको ये तब करना होगा जब आप अगले दिन सुबह, मान लीजिए आप कल ये मेडिसिन प्रोवाइड करोगे, तो आज रात को, पिछले दिन रात को आपको उनके केज में से सारा खाना और सारा पानी बाहर निकाल के रखना होगा, ठीक है। अगले दिन वो प्यासे होंगे तो जब आप वो मेडिसिन वाला पानी प्रोवाइड करेंगे वो बिल्कुल झपट पड़ेंगे वो पानी पर, वो मेडिसिन वाला पानी वो बिल्कुल सही मात्रा में वो पियेंगे। तो ऐसा आपको करना होगा। अब उसके करीब तीन घंटे के बाद, मतलब मैंने मान लीजिए आपने सात बजे दिया तो दस बजे के आसपास आपने वो पानी बाहर निकाल के रखना है फिर से। उसके बाद करीब बारह बजे के करीब बारह बजे या फिर एक बजे आपको पानी में ओ आर एस देना होगा। ओ आर एस इस वक्त देना जरूरी है, क्यों? क्योंकि ये जो loose motion हो रहा है, loose motion के साथ साथ इनके शरीर से बहुत ही ज्यादा मात्रा में पानी निकल रहा है, पानी के साथ साथ नमक और दूसरे मिनरल्स भी निकल रहे हैं, तो उनकी कमी को आपको पूरा करना होगा। तो इस वक्त पानी में आपको ओ आर एस मिक्स करना होगा और साथ में हो सके तो दस ड्रॉप लेमन जूस, नींबू का रस भी आपको दे देना होगा। नींबू का रस बहुत ही बढ़िया चीज है, इनको loose motion को ठीक कर सकता है। पेट के किसी भी समस्या को ठीक करने में लेमन जूस बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो ओ आर एस वाले पानी में आप दस ड्रॉप लेमन जूस भी डाल दीजिएगा और वो पानी करीब बारह बजे या फिर एक बजे उनको फिर से प्रोवाइड कर दीजिएगा और वो पानी पूरा टाइम आप रहने दीजिए। वो पानी फिर आपको शाम के वक्त निकाल के रखना होगा, फिर अगले दिन सुबह आपको वो मेडिसिन वाला पानी प्रोवाइड करना होगा। ऐसा आप तीन दिन कीजिए, तीन से चार दिन आपके बर्ड्स बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। अब दोस्तों तीन चार दिन ऐसा करने के बाद आप देखोगे कि उनका जो वेंट है वो बिल्कुल क्लीन हो चुका है, उनमें कोई पूप लगा हुआ नहीं है। तो आप समझ जाओगे कि बिल्कुल कंफर्म हो जाओगे कि हाँ ये, ये बिल्कुल ठीक हो गए। लेकिन अभी भी काम खत्म नहीं हुआ। अब आपको थोड़ा देना होगा इनको नियोपेप्टिन। नियोपेप्टिन जो होता है उनके डाइजेशन को इंप्रूव करना होता है। loose motion की वजह से उनके डाइजेस्टिव जो सिस्टम होता है उसमें थोड़ा सा कुछ गड़बड़ जरूर हुआ होगा, तो उसको भी ठीक करना जरूरी है। तो उसके लिए आपको नियोपेप्टिन जो मेडिसिन है ये सौ एम एल पानी में आप पाँच ड्रॉप दीजिए, इनफ होता है। ऐसा आप तीन चार दिन दीजिए, उनका डाइजेस्टिव सिस्टम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब दोस्तों कई लोगों का ये समस्या होता है कि उनके बर्ड्स जो नया खाना अगर उनको देना चाहे तो वो नहीं खाते, एक फूड देना चाह रहे वो नहीं खा रहे, सीड मिक्स नया कुछ देना चाह रहे वो नहीं खा रहे। कैसे आपको अपने बर्ड्स को नया खाना खिलाओगे वो जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को क्लिक कर दीजिएगा। और बर्ड्स के शरीर में विटामिन की कमी कैसे पूरा करोगे उसके बारे में कंप्लीट प्लेलिस्ट बना रखी है, वो देखने के लिए इस वीडियो यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा।